The golden city और the Kundan city of Rajasthan, जिसको कहते हैं जैसलमेर और बीकानेर। भारत के सबसे शानदार हिस्टोरिक monuments, Rajasthan का सबसे फेमस खाना और हमारे इंडिया की सबसे जबरदस्त हिस्टोरिकल प्रेजेंस है जैसलमेर और बीकानेर में। राजस्थान जो कि उत्तर भारत का एक शहर है, वहां की दो सबसे बड़ी सिटीज में से है जैसलमेर और बीकानेर। जैसलमेर और बीकानेर राजस्थान की अनकही कहानियां और प्राचीन सुंदरता को हर पर्यटक के सामने दर्शाती हैं। जैसे बीकानेर जो कि रेड सैंडस्टोन से बनी है, राजस्थान की कुंदन सिटी है, और जैसलमेर जो कि गोल्डन सैंडस्टोन से बनी राजस्थान की गोल्डन सिटी है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर anuj bansal और welcome to anuj bucket. आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप राजस्थान की ये दो फेमस सिटीज बीकानेर और जैसलमेर कैसे घूमें। सबसे पहले हम आपको देंगे बीकानेर और जैसलमेर के बारे में जनरल इन्फॉर्मेशन, जिसमें उसकी ज्योग्राफी, हिस्ट्री, मैप्स और बेस्ट टाइम टू विजिट होगा। फिर हम बताएंगे कि ये दोनों शहर आप कैसे पहुंच सकते हैं फ्लाइट, बस या ट्रेन लेकर। उसके बाद हम इन दोनों जगह की टॉप थिंग्स टू do की लिस्ट बताएंगे, जिसमें यहाँ की top attractions, top places to eat और टॉप एक्टिविटीज शामिल हैं। फिर हम आपको देंगे इन दोनों जगहें घूमने की एक आइटिनरी कि आपको दोनों जगह घूमने में कितने दिन लगेंगे और कहां कहां आप घूम सकते हैं। इसी के साथ साथ हम आपको बताएंगे कि यहाँ पे होटल्स कैसे कैसे हैं और आप वो कैसे बुक कराएं, जिसके बाद अंत में हम आपको बताएंगे कि ये सब करने का आपका खर्चा कितना होगा। तो हमारी ये वीडियो अंत तक देखना और यदि आप नए हैं तो हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। बस दबाइए लाल बटन और उसी के साथ दबाइए घंटे का निशान। तो सबसे पहले बात करते हैं इन दोनों जगहों की अबाउट इन्फॉर्मेशन, जिसमें सबसे पहले आता है यहाँ की ज्योग्राफी। बीकानेर और जैसलमेर भारत की स्टेट राजस्थान की दो बहुत बड़ी सिटीज हैं। बीकानेर राजस्थान की उत्तरी पश्चिम दिशा में स्थित एक सिटी है, जिसका क्षेत्रफल है तकरीबन सत्ताईस हजार दो सौ वर्ग किलोमीटर का। और जैसलमेर बसा है राजस्थान के वेस्टर्न पार्ट में, जो कि इंडो पाकिस्तान बॉर्डर से तकरीबन पच्चीस से पैंतीस किलोमीटर दूर है। इन दोनों सिटीज को आप एक ही साथ एक ही ट्रिप में घूम सकते हैं, बस डिपेंड करता है कि आप वहां कैसे जा रहे हैं। अब बात करते हैं यहाँ की हिस्ट्री की। बीकानेर का नाम पड़ा है प्रिंस राव बीकाजी के नाम पे, जिन्होंने बीकानेर का सबसे फेमस महल, जिसे लोग junagarh fort या फिर बीकानेर फोर्ट के नाम से जानते हैं, वो महल बनना शुरू हुआ पंद्रहवीं सदी से। बीकानेर की शान यहाँ का junagarh fort इतना बड़ा है कि इसे बनने में सोलह पीढ़ियां लगी। और दूसरी तरफ जैसलमेर का नाम पड़ा है महारावल जैसल सिंह के नाम पर, जिन्होंने जैसलमेर का सबसे बड़ा महल जैसलमेर फोर्ट बनवाना शुरू किया था ग्यारहवीं सदी में और जो कंप्लीट हुआ अठारहवीं सदी में। बीकानेर और जैसलमेर की हिस्ट्री इतनी रिच है कि इसे पूरा जानने में आप इसमें जरूर खो जाएंगे। अब बात करते हैं कि बीकानेर और जैसलमेर घूमने का सबसे बेस्ट टाइम टू विजिट क्या है। राजस्थान एक गर्म शहर है। राजस्थान में किसी भी सिटी घूमने का आइडियल टाइम होता है अक्टूबर से लेके फरवरी तक का। तो बीकानेर और जैसलमेर घूमने का भी बेस्ट टाइम है अक्टूबर टू फरवरी। गर्मियों में मार्च से लेकर जून तक बीकानेर और जैसलमेर में टेम्परेचर तकरीबन पैंतालीस डिग्री तक पहुंच जाता है और ये दोनों जगह इतनी गर्मी में घूमना बहुत डिफिकल्ट है। इसीलिए बीकानेर और जैसलमेर का बेस्ट टाइम टू विजिट है सर्दियों के समय। अब बात करते हैं इनके नक्शे की। ये मैप है बीकानेर का, जिसमें यहाँ की टॉप प्लेसेस टू विजिट इस तरीके से स्कैटर्ड है और यहाँ की टॉप प्लेसेस टू ईट भी बीकानेर में आपको कोने कोने पे मिलेंगी। बीकानेर का फेमस करनी माता मंदिर वहां से तकरीबन पैंतालीस मिनट की दूरी पर है और बीकानेर के junagarh fort के पास ही आपको वहां की बेसिक टॉप अट्रैक्शंस मिलेंगी। अब ये मैप है जैसलमेर का, जिसमें इसकी टॉप प्लेसेस टू विजिट जैसलमेर फोर्ट के आसपास हैं। हालांकि जैसलमेर के पास जैसलमेर डेजर्ट भी है, जहां पर आप कैंपिंग कर सकते हैं, जो कि जैसलमेर से तकरीबन आधे से पौने घंटे की दूरी पर है। तो अगर आपको डेजर्ट एडवेंचर स्पोर्ट्स या फिर डेजर्ट कैंपिंग करनी है तो जैसलमेर से आधे से पौने घंटे दूर पाकिस्तान के बॉर्डर की तरफ डेजर्ट में आपको जाना पड़ेगा। अब बात करते हैं यहाँ के ट्रांसपोर्टेशन की। सबसे पहले अगर आप बीकानेर आना चाहते हैं तो आप तीनों तरीके से आ सकते हैं, फ्लाइट, ट्रेन और बस। बीकानेर के सबसे पास वाला एयरपोर्ट है नाल एयरपोर्ट, जो कि बीकानेर सिटी से तकरीबन तेरह किलोमीटर दूर है। और यदि आप ट्रेन से बीकानेर आना चाहते हैं तो आप बीकानेर के दोनों स्टेशन में से कहीं की भी ट्रेन ले सकते हैं। इसका पहला स्टेशन है बीकानेर जंक्शन, जिसका कोड है बी के एन, और इसका दूसरा स्टेशन है लालगढ़ रेलवे स्टेशन, जिसका कोड है एल जी एच। और यदि आप बाय रोड, बस या कार से बीकानेर आना चाहते हैं तो आपको सारी मेजर सिटीज से बीकानेर की बस मिलेगी, जैसे दिल्ली, जयपुर, उदयपुर, आगरा या भरतपुर। सिमिलरली जैसलमेर पहुंचने के लिए भी आप तीनों तरीके से आ सकते हैं, बाय प्लेन, बाय ट्रेन और बाय बस। हालांकि जैसलमेर पहुंचने के लिए अगर आप प्लेन से आना चाहते हैं तो जैसलमेर से नियरेस्ट एयरपोर्ट है जोधपुर एयरपोर्ट, जहां से जैसलमेर का सफर तकरीबन पांच से छह घंटे का, जहां पे लैंड करने के बाद आपको एक प्राइवेट टैक्सी जैसलमेर तक पहुंचा देगी, जिसमें आपको छह से सात घंटे लग सकते हैं। अगर आप बाय ट्रेन जैसलमेर आना चाहते हैं तो जैसलमेर का जैसलमेर रेलवे स्टेशन की ट्रेन आप ले सकते हैं, जिसका कोड है जे एस एम। बाय बस या कार भी आप जैसलमेर आ सकते हैं। सारी मेजर सिटी से जैसलमेर की बस आपको मिलेगी, जैसे दिल्ली, जयपुर। अब बात करते हैं इन दोनों सिटीज के इंट्रा सिटी ट्रांसपोर्टेशन की, कि बीकानेर और जैसलमेर अंदर से घूमने के लिए आप कौन से ट्रांसपोर्टेशन का इस्तेमाल करें। बीकानेर और जैसलमेर दोनों जगह आपको ई रिक्शा, ऑटो या टैक्सी बहुत ही आसानी से मिल जाएगी, जो कि आपको पूरा जैसलमेर और बीकानेर आराम से घुमा देगी। यदि आप ये दोनों सिटीज अपने प्राइवेट व्हीकल से घूमने आए हैं तो याद रखिएगा कि जैसलमेर फोर्ट के अंदर और मेन बीकानेर चौक के पास आपको अपनी गाड़ी ले जाना अलाउड नहीं है, इसलिए आपको अपने पर्सनल व्हीकल यहाँ की पब्लिक पार्किंग में ही पार्क करना पड़ेगा। अब बात करते हैं कि बीकानेर और जैसलमेर आने की क्या क्या कोविड रिस्ट्रिक्शंस आपको फॉलो करनी पड़ेंगी। इस समय जब ये वीडियो बनाई गई है, जैसलमेर और बीकानेर आने की सिर्फ एक ही सबसे बड़ी कोविड रिस्ट्रिक्शन है, वो है डबल डोज का सर्टिफिकेट। और यदि आपने डबल डोज नहीं लगवाई तो आपको R T P C R test करा के उसकी रिपोर्ट अपने साथ रखनी पड़ेगी, जो कि तकरीबन अड़तालीस घंटे पुरानी होनी चाहिए। अब बात करते हैं बीकानेर और जैसलमेर घूमने की टॉप प्लेसेस टू विजिट की। सबसे पहले जो जगह बीकानेर में घूम सकते हैं उनमें सबसे पहले है junagarh fort, रामपुरिया हवेली, सेठ भांदासार जैन टेम्पल और करनी माता मंदिर। जो जगह आप जैसलमेर में घूम सकते हैं उस लिस्ट में सबसे ऊपर आता है जैसलमेर फोर्ट, पटवों की हवेली, गाड़ीसर लेक और जैसलमेर डेजर्ट। इसी तरह top places to eat in Bikaner में आता है छोटू मोटू जोशी मिष्ठान भंडार, हीरा लाल रेस्टोरेंट और प्राचीन कैफे। और जो जगह जैसलमेर में खाने पीने के लिए फेमस है उनमें आता है चंदनश्री रेस्टोरेंट और डेजर्ट बाइट रेस्टोरेंट। हमारी top places to visit and top places to eat in Bikaner and Jaisalmer की हमने एक सेपरेट वीडियो बना रखी है, जिसका लिंक आपको हमारे कार्ड्स और डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। तो इन सारी जगहों की डिटेल इन्फॉर्मेशन के लिए वो वीडियो भी जरूर देखिएगा। अब बात करते हैं बीकानेर और जैसलमेर में आप कौन कौन सी एडवेंचर एक्टिविटीज कर सकते हैं। इन एडवेंचर एक्टिविटीज में सबसे पहले आता है यहाँ की कैंपिंग। जी हाँ, जैसलमेर में डेजर्ट कैंपिंग पूरे भारतवर्ष में बहुत फेमस है और अगर आप जैसलमेर जा रहे हैं तो यहाँ की डेजर्ट कैंपिंग का लुत्फ उठा सकते हैं।
फाइनली पहुंच गए अनुज कैंप में। ये वाला हमारा कैंप है ना। वाह वाह, वॉशरूम में भी सारी फैसिलिटीज है, towel, bath towel, hand towel, ये ए सी भी लग रहा है।
डेजर्ट कैंपिंग के साथ साथ आप कर सकते हैं यहाँ की कैमल सफारी। एक ऊंट पे बैठ के राजस्थान के रेगिस्तानों को एक्सप्लोर करना अपने आप में ही एक बहुत बड़ी एक्टिविटी है। और अगर आप बीकानेर या जैसलमेर आ रहे हैं तो ये एक्टिविटी मिस मत करिएगा।
और चल जेठालाल आगे चल, इस बबलू को पीछे कर।
प्लीज जल्दी आगे निकलो, आगे निकलो जल्दी बबलू आगे, जल्दी बबलू आगे।
अरे एक्सीडेंट हो जाएगा हमारे कैमल का। कितना मजा आ रहा है।
तीसरे नंबर की एक्टिविटी है पैरासेलिंग। चलो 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 चलो, मम्मी गई, मम्मी हो गई, मम्मी। <laughs> तो क्या चढ़ेंगे थोड़ी। <laughs> या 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 या। चौथे नंबर की एक्टिविटी जो आपको वहां मिस नहीं करनी चाहिए वो है यहाँ की डेजर्ट सफारी, जिसमें आप कर सकते हैं एक डेजर्ट जीप में बैठ के ड्यून बैशिंग। अब बात करते हैं कि बीकानेर और जैसलमेर घूमने की एक आइटिनरी क्या होगी, कि आपको ये दोनों जगह घूमने में कितने दिन लगेंगे और आप किस दिन क्या क्या जगहें घूमेंगे। तो हमारी बीकानेर और जैसलमेर घूमने की हमने पांच दिन की आइटिनरी बनाई है, जिसमें आप दो दिन घूमेंगे बीकानेर और तीन दिन घूमेंगे जैसलमेर। और यह आइटिनरी हमारी कुछ इस तरीके से दिखेगी, जिसमें डे वन जिसमें आप बीकानेर पहुंच रहे हैं उस दिन हमने ये सब जगह घूमने का प्लान बनाया है। तो डे वन में बीकानेर पहुंचने के बाद बीकानेर के होटल में चेक इन करने के बाद आप सबसे पहले निकलेंगे वहां का junagarh fort घूमने। बीकानेर की सबसे ऐतिहासिक इमारत है जिसके चारों तरफ बीकानेर आगे बढ़ा है। बीकानेर फोर्ट पहले चिंतामणि फोर्ट के नाम से जाना जाता था और इसका नाम बीसवीं सदी में बदल के junagarh fort रख दिया गया।
हाय फाई, अच्छा लगा आपको?
हाय बाय, बहुत अच्छा लगा।
क्या नाम है इस फोर्ट का?
बीकानेर फोर्ट, मतलब junagarh fort bikaner.
चार मीटर लंबी। एक कहावत है ना, किसी दूसरे के कंधे पर बंदूक, ये वही बंदूक है। इसको दो कंधे चाहिए, एक चलाने वाला एक पकड़ने वाला आगे।
junagarh fort घूमने के बाद हो जाएगा लंच का टाइम। लंच करने आप जा सकते हैं बीकानेर के छोटू मोटू जोशी के रेस्टोरेंट। छोटू मोटू जोशी जो बीकानेर का एक बहुत ही प्रसिद्ध हलवाई है और जहां आपको मिलेगा इंडियन कजीन। छोटू मोटू जोशी की सबसे फेमस डिश है यहाँ का समोसा, यहाँ का पनीर पकौड़ा और यहाँ की पूरी भाजी। यहाँ आपको कुल्फी, जलेबी और गुलाब जामुन जैसी यूनिक मिठाइयाँ भी मिलेंगी। हम आए हैं यहाँ पे छोटू मोटू जोशी के और आज यहाँ पे दूसरी दुकान इसकी फेमस है, यहाँ पे खाने वाले हैं।
हाँ
तो यहाँ पर जो हमें सुबह सुबह खाते हैं दिल्ली में ना, मेन कचौड़ी सब्जी, पूरी सब्जी, लस्सी, जलेबी, सब कुछ यहाँ मिल रहा है एकदम परफेक्ट।
हाँ, सब कुछ है।
पापा तो पापा का बेस्ट है।
खुशबू बड़ी अच्छी आ रही है। <laughs> ऐसे मुंह चला रहे थे ना, हम नोम नोम नोम, कितना ही खाए खाता ही रहता है। कैसा लगा टेस्ट आपको ऐसे?
अब लंच करने के बाद जो सबसे पहली जगह आप घूमेंगे वो होगी बीकानेर की रामपुरिया हवेली। अब रामपुरिया हवेली घूमते घूमते आपको शाम हो जाएगी और आप डिनर करने जा सकते हैं वहाँ के हीरालाल रेस्टोरेंट। हीरालाल रेस्टोरेंट में आप लंच और डिनर करने आ सकते हैं, जहां पे आपको इंडियन कजीन के साथ फास्ट फूड भी मिलेगा। बीकानेर का हीरालाल रेस्टोरेंट एक फाइन डाइनिंग रेस्टोरेंट है जो कि आप पूरी फैमिली के साथ भी विजिट कर सकते हैं। तो भैया ये आ गई है हमारी थाली और स्वाति देखने में कैसी लग रही है?
देखने में बहुत टेम्पटिंग लग रही है और मैं सोच रही हूँ कि इसमें सब्जी इसने कौन सी और कौन सी तरीके की दी है। तो देखो इन्होंने एक दाल दी है, ये सांगरी, ये आलू पालक, ये दाल, ये इनका मलाई कोफ्ता।
अच्छा अच्छा, क्या क्या है दिखाना बताना जरा। क्या? अच्छा मलाई कोफ्ता है, देखने में लग रहा है जैसे कड़ी सी हो, है ना?
हाँ ये मलाई कोफ्ता कढ़ी और ये इनका बटर पनीर मसाला है।
मलाई कोफ्ता, ठीक है जी। अब डे टू की आइटिनरी हमारी कुछ इस तरीके से दिखेगी, जिसमें बीकानेर में दूसरे दिन सुबह उठते ही आप सबसे पहले घूमेंगे वहां का सेठ बांदासर जैन टेम्पल। जैन टेम्पल घूमने के बाद आप निकल पड़ेंगे जैसलमेर के लिए, जिसमें रास्ते में आप घूमेंगे बीकानेर का करनी माता टेम्पल। बीकानेर का यह मंदिर मंदिर है माता करनी का, जो कि माता दुर्गा का रूप मानी जाती है। करनी माता एक हिंदू वॉरियर थी, जो कि माना जाता है कि थी चौदहवीं सदी की। वैसे तो करनी माता के काफी मंदिर हैं, लेकिन बीकानेर का करनी माता मंदिर, जो कि बीकानेर से सिर्फ तीस किलोमीटर दूर है, करनी माता का सबसे अलग मंदिर माना जाता है, क्योंकि यह मंदिर है तकरीबन पच्चीस हजार चूहों का। कितने चूहे हैं पता नहीं मुझे आपको कितना दिख रहा है, देखो चूहे, कितने सारे चूहे हैं। अच्छा, इनके पीने के लिए पानी, खाना सब कुछ है यहाँ पे है।
लोगों ने दूध वगैरह, पर पता है एक चीज है ना,
पकड़ो पूछ, चुको पूछ पकड़ लिया हमने।
पकड़े मैं आपके ऊपर रख दूँ, आ जाओ मत्था टेकने।
क्या बोलो माता की जय। जाओ तुम जाओ, तुम जाओ, जाओ अब आप जाओ। दीदी अपने हाथों से और सोनी के हाथों से चढ़वा दो एक बार। सोनी चली जा, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, आ जाओ। सोनी प्रसाद चढ़ाओ मम्मी के साथ। करनी माता टेम्पल घूमने के बाद आप निकल पड़ेंगे जैसलमेर के लिए, और जैसलमेर पहुंचने में आपको वह पूरा दिन लग सकता है, जिसमें दूसरे दिन आप जैसलमेर के होटल में जाके चेक इन करेंगे और यह दिन आपका होगा पूरा लेजर। अब तीसरे दिन की आइटिनरी आपकी कुछ इस तरीके से दिखेगी, जिसमें सबसे पहले जैसलमेर में उठ के आप घूमेंगे जैसलमेर का सबसे पुराना जैसलमेर फोर्ट। दुनिया के सबसे बड़े फोर्ट्स में गिनती आती है जैसलमेर फोर्ट की। जैसलमेर फोर्ट जैसलमेर सिटी का एक बहुत ही पॉपुलर लैंडमार्क है। जैसलमेर किला राजस्थान के बाकी किलों से काफी अलग है। यहाँ आपको किले के अंदर मिलेंगे घर, museum, shops, restaurant, residential area और होटल्स भी।
मैं फ्रिज मैग्नेट की कलेक्शन के लिए हाथी घोड़ा तो हमारे पास है।
दिखाना,
ये वाला देखो कितना डिफरेंट है।
बिल्कुल दिखाना कैसा है।
मैंने ये दिए,
ओए होए,
दिखाना मामू।
मैं कह रही हूँ पहला हमने ऐसा फोर्ट देखा है मैंने अभी तक जिसके अंदर आज भी लोग रह रहे हैं, होटल्स बने हुए हैं, अपने लोगों के ने अपना रोजगार करने के लिए मार्केट, अपनी दुकानें खोल रखी है।
हम्म हम्म इससे पहले हमने चित्तौड़गढ़ फोर्ट ही देखा था जहाँ पे कुछ लोग रह रहे थे, वरना जैसलमेर फोर्ट घूमने के बाद हम लंच करने चल सकते हैं जैसलमेर फोर्ट के ही पास चंदन श्री रेस्टोरेंट में।
हाँ,
सबसे बिजी स्ट्रीट गांधी चौक स्ट्रीट पे पड़ता है चंदन श्री रेस्टोरेंट, जो कि अपने इंडियन और वेजिटेरियन कजीन के लिए बहुत ज्यादा फेमस है।
और इस रसमलाई का और रसगुल्ले का क्या कहेंगे?
रसमलाई तो सुपर है, सुपर।
सुपर।
रसगुल्ला मैंने खाया नहीं है, वो मेरी बीवी बताएगी।
<laughs> नहीं नहीं, आज मैं इस रसगुल्ले को फाइव आउट ऑफ टेन दूंगी।
अच्छा, अच्छा नहीं है क्या?
नहीं, हाँ।
रसमलाई को तो मैं एट आउट ऑफ टेन दूंगा। लंच के बाद आप देख सकते हैं जैसलमेर की फेमस पटवों की हवेली। पटवों की हवेली वो जगह है जहां पांच हवेलियां मिलके एक जगह बनाती हैं, जिसका नाम है पटवों की हवेली। पटवों की हवेली को बनवाया गया था अठारह सौ पाँच में गुमान चांद पटवा के द्वारा। इन पांचों हवेली में से पहली हवेली को बनाने में लगे थे तकरीबन पचपन साल।
इस बिल्डिंग को बनाने वाला ओनर एक ही था, उनका नाम था गमान चंद जैन। इनका नाम पटुआ कैसे पड़ा है, नहीं तो कोई जाति है नहीं कोई कास्ट है। पटुआ इसको एक उपाधि थी। सामने तिजोरी देख रहे हैं, इसमें पैसे रहते हैं। कभी कभी मनोरंजन करने के लिए हस्बैंड भाई अपना जुआबाजी भी खेलते हैं।
हो गई है पूरी।
हाँ जी, पूरा डिटेल बता दिया madam ji.
बहुत बहुत thank you so much भैया, बहुत अच्छे से आपने एक्सप्लेन किया है।
पटवों की हवेली घूमने के बाद शाम हो जाएगी और जैसलमेर में गाड़ीसर लेक की शाम की बोटिंग का मजा आप इसी समय ले सकते हैं। पाकिस्तान के बॉर्डर से तकरीबन तीस किलोमीटर दूर एक रेगिस्तान में बसी हुई जन्नत का नाम है Gadisar lake. Golden city of India Jaisalmer की टॉप प्लेसेस टू विजिट में गाड़ीसर लेक का नाम जरूर आना चाहिए। गाड़ीसर लेक एक मैन मेड लेक है जो कि बनवाया गया था बारहवीं और तेरहवीं सदी के आसपास और आज के समय ये जैसलमेर की एक बहुत ही पॉपुलर अट्रैक्शन है।
कितनी देर तक चलानी है ये?
आधा घंटे का टाइम, मतलब कोई भी ले लो बोट, आधा घंटा फिक्स है टाइम।
अरे वाह, अच्छा
बनारस की फीलिंग आने लगी।
उसका भी आधा घंटे का टाइम।
नहीं अच्छी आ रही है। अनुज ये सब आपने मिस कर दिया, ये आना चाहिए था आपको।
आ, अभी तो आ सकता था।
यस गाइस, ये जगह मिस करने लायक नहीं है बिल्कुल भी। वंस अगर आप जैसलमेर आ रहे हैं तो आप इसको ज़रूर आए।
अब बोटिंग के बाद डिनर का टाइम हो चुका होगा तो आप डिनर करने जा सकते हैं जैसलमेर के डेजर्ट बाइट रेस्टोरेंट।
क्या क्या ऑर्डर किया है जीजू हमने यहाँ पे? <laughs> ऐसे कैसे हो गया दी, क्या ऑर्डर किया आप भी बता दो, जीजू तो शर्मा गए। <laughs>
हमने दो थाली दाल बाटी चूरमा की करी है और एक महाराजा थाली है यहाँ पे, उसमें ना सब कुछ है, राजस्थानी डिश है, एक तरह से कह सकते हो राजस्थानी थाली।
अच्छा
एक पंजाबी थाली करी है फॉर सोनी, दो हो गया हमारा, बस दो थाली दाल बाटी चूरमा की होगी, दो महाराजा थाली, एक पंजाबी थाली।
हाँ, तो हम पांच लोगों के लिए मोर देन इनफ है।
हाँ, मोर देन
और प्राइसेस कैसे हैं, आपको कैसे लग रहे हैं?
यहाँ तो रीजनेबल प्राइस है, मतलब यहाँ तो ठीक है।
दिल्ली वालों को तो हमेशा हर जगह कमी लगते हैं। दिल्ली इतना महंगा हो गया है।
दिल्ली तो अब महंगी हो गया है ना।
अब डे फोर की आइटिनरी आपकी कुछ इस तरीके से दिखेगी, जिसमें डे फोर में दिन होगा हमारा जैसलमेर का डेजर्ट कैंपिंग का। तो आप सुबह उठते ही सबसे पहले पहुंच जाएंगे अपने कैंप।
हाँ मिलेगी, पानी नहीं दिया अभी दे देंगे आपको।
ठीक है।
और हमें वो जो अगर एक्टिविटीज करने जाना हो वो दूर है?
नहीं नहीं हमारी वो है ट्राई है, वहाँ जाकर सकते हो आप।
हाँ ठीक है, हमारी कैमल राइड तो इंक्लूड है, बाकी कुछ करना हो तो हम पेमेंट वहीं करनी होगी।
बाकी बाकी आपको कोड बाइक करना है, डॉट बाइक आप यहीं से कर सकते हो। बच्चों के लिए किड्स जिप लाइन है, वाटर जंपिंग है, बहुत चीज़ एक्टिव है।
अच्छा, बहुत सारी चीज़ें हैं तो।
अब कैंप में चेक इन करने के बाद आप अपने कैंप से ही निकल सकते हैं जैसलमेर के डेजर्ट एडवेंचर स्पोर्ट्स करने। इसके लिए आप डेजर्ट तक जा सकते हैं कैमल सफारी करते हुए। अब डेजर्ट में पहुंचने के बाद आप बहुत सारी एक्टिविटीज कर सकते हैं, जैसे कि parasailing, dune bashing, zip line और इसी तरीके की बहुत सारी एक्टिविटीज। अब डेजर्ट की एडवेंचर एक्टिविटीज करने के बाद जब आप रात को कैंप वापस आएंगे तो आप एंजॉय कर सकते हैं जैसलमेर के डेजर्ट कैंप का फोक डांस और फोक म्यूजिक को।
अब डे फाइव हमारी ट्रिप का आखिरी दिन होगा, जिसमें आप अपने कैंप में ब्रेकफास्ट करने के बाद निकल पड़ेंगे अपने घर की तरफ। अब बात करते हैं जैसलमेर और बीकानेर में होटल्स की, कि ये पूरा ट्रिप करने के लिए आपको होटल्स कहां कहां बुक करने हैं और वो होटल्स कितने के होंगे। इस ट्रिप के हिसाब से आपको बीकानेर में दो दिन का होटल और जैसलमेर में तीन दिन का होटल लेना पड़ेगा, जिसमें तीन दिन में से एक दिन होगा आपका कैंप। अब जैसलमेर में अगर आपको होटल लेने हैं तो आपको जैसलमेर में फाइव स्टार होटल्स भी अवेलेबल होंगे, जो कि शुरू होंगे बारह से पंद्रह हजार रुपए में। लेकिन बीकानेर में कोई फाइव स्टार होटल अभी तक नहीं है। एक नॉर्मल होटल बीकानेर और जैसलमेर में शुरू हो जाते हैं पंद्रह सौ से दो हजार रुपए में, जिसमें आपको एक नॉर्मल कपल और फैमिली के लिए ठीक ठाक होटल मिल जाएगा। जैसलमेर और बीकानेर में सबसे सस्ते होटल शुरू हो जाते हैं छह सौ से हजार रुपए तक में। अगर आप अपनी पर्सनल व्हीकल से जैसलमेर और बीकानेर घूमने आ रहे हैं तो ऐसा होटल लीजिएगा जिसके पास पार्किंग अवेलेबल हो, वरना आपको जैसलमेर और बीकानेर की पब्लिक पार्किंग में अपनी गाड़ी पार्क करनी होगी, जिसका खर्चा आपका नब्बे रुपए से सौ रुपए दिन तक का होगा। अब जैसलमेर में कैंप्स कितने के मिलते हैं? जैसलमेर में डेजर्ट कैंपिंग शुरू हो जाती है ढाई हजार रुपए से लेकर दस हजार रुपए पर पर्सन तक की, जिसमें इंक्लूडेड होता है आपका कैंप, बाथरूम, आपका लंच, डिनर, ब्रेकफास्ट, कैंप में रात को live entertainment, folk dance, folk music और हाई टी। कुछ कैंप्स में आपको डेजर्ट की एडवेंचर एक्टिविटीज या फिर कैमल सफारी भी इंक्लूड मिलती है। डेजर्ट कैंपिंग जो कि ढाई से तीन हजार रुपए में शुरू होती है, उसकी जानकारी आपको बड़ी आराम से गूगल पे मिल जाएगी, जिसमें बस आपको गूगल पे लिखना है book desert camp in Jaisalmer, तो आपकी बहुत सारी मर्चेंट वेबसाइट खुल जाएंगी, जिसमें से कैंपिंग की इंफॉर्मेशन गैदर करके आप कोई भी कैंप ऑनलाइन भी बुक कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि ये सारी चीजें करने का आपका खर्चा कितना होगा। अगर ट्रांसपोर्टेशन की बात की जाए और अगर आप फ्लाइट से बीकानेर आते हैं तो दिल्ली से बीकानेर की आने जाने की फ्लाइट की टिकट होगी साढ़े छह हजार रुपए की। बाय ट्रेन अगर आप बीकानेर और जैसलमेर जाना चाहते हैं तो उसमें जनरल क्लास की टिकट आपको चार सौ रुपए, थ्री टायर ए सी की तकरीबन हजार रुपए और टू टायर और फर्स्ट क्लास ए सी की तकरीबन अठारह सौ रुपए की टिकट आपको मिलेगी। अगर आप बस से आना चाहते हैं तो स्टेट ट्रांसपोर्टेशन की बस आपको चार सौ से पांच सौ रुपए और वॉल्वो और लग्जरी बस आपको हजार रुपए तक में बीकानेर और जैसलमेर दिल्ली से पहुंचा देगी। अब अगर वहां के बाकी खर्चे का हिसाब रखें तो बीकानेर और जैसलमेर में आपको चार दिन के होटल और एक दिन का कैंप करना है, जिसमें सबसे सस्ते होटल्स आपके होंगे तकरीबन चौबीस सौ रुपए के। एक नॉर्मल फैमिली होटल आपका हो सकता है चारों दिन का छह हजार रुपए का और एक लग्जरी होटल जिसकी कोई लिमिट नहीं है वो आपका हो सकता है तकरीबन सोलह हजार रुपए का। अट्रैक्शंस घूमने के लिए आपको बीकानेर और जैसलमेर में एंट्री टिकट्स मिलाकर पड़ सकती हैं तकरीबन हजार रुपए की, और अगर आप वहाँ पे एक्टिविटीज करते हैं तो उसका खर्चा आपका हो सकता है तीन से चार हजार रुपए तक का। बीकानेर और जैसलमेर में पांच दिन का खाना पीना आपका हो सकता है तकरीबन तीन हजार रुपए का। तो बीकानेर और जैसलमेर का एक सबसे सस्ता ट्रिप आप बना सकते हैं तकरीबन नौ से दस हजार रुपए में। एक नॉर्मल ट्रिप आपका बनेगा सोलह से अठारह हजार रुपए और एक लग्जरी ट्रिप जिसकी कोई लिमिट नहीं होती आप तकरीबन तैंतीस से पैंतीस हजार रुपए में बीकानेर और जैसलमेर का बना सकते हैं। तो ये थी हमारी बीकानेर और जैसलमेर की complete travel guide. I hope आपको ये वीडियो पसंद आई है। अगर पसंद आई है तो लाइक का बटन दबाएं और यदि आप नए हैं तो सब्सक्राइब बटन के साथ दबाएं घंटे का निशान, जिसके बाद आप दबा सकते हैं ऑल नोटिफिकेशन।
अब इस वीडियो के लिए हमारा कमेंट्स का सवाल ये है कि अगर आपको लगता है कि हमारी बीकानेर और जैसलमेर की गाइड में कोई इन्फॉर्मेशन अधूरी रह गई है या फिर कोई जानकारी हमने भूल से गलत दे दी है तो उसे हमारे कमेंट्स में जरूर करेक्ट कर दें ताकि वो बाकी व्यूअर्स की हेल्प करे। तो it was very nice to be with you again, be well, नमस्ते। और हमारे चैनल की सारी ट्रिप्स के बिहाइंड the scenes आपको मिलेंगे हमारे इंस्टाग्राम चैनल पे, तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ हमारे इंस्टाग्राम हैंडल को भी फॉलो करें और वहां जाके देखें कि कैसे बनाते हैं हम ये सारी वीडियोज। तो बस अभी इंस्टाग्राम पे जाओ और हमारा फॉलो बटन दबाओ।